आदमी हम लाइव आके नहीं बोलते हैं कि मैंने ये किया मैंने वो किया। अरे यार हई भाई हई होता हऊ होता। अरे यार तोहनी के तोहनी के का करबस जो पवन सिंह ने कर दिया है ना उसी पे रेंगे हो।
पूरी पावर स्टार पवन सिंह ने पहली बार खेसारी लाल यादव के खिलाफ इतना कुछ बोला है स्टेज पर। ये भड़ास है काफ़ी दिनों की, जिसे पवन सिंह ने अपने इस स्टेज शो में निकाला। आपको बता दें कि इससे पहले पवन सिंह से जब भी कुछ इस तरह के सवाल किए जाते थे, वो ज़्यादातर चुप रहना या नो कमेंट कहना ही पसंद करते थे। लेकिन इस बार खेसारी लाल यादव को पवन सिंह ने जो कहा है, वो क्या सिर्फ खेसारी के लिए कहा है? क्या अक्षरा और खेसारी का काम करना पवन सिंह को जरा भी रास नहीं आया? वैसे आपको बता दें कि खेसारी को तो पवन सिंह झेल भी लेते हैं, लेकिन अक्षरा सिंह को वो जरा भी नहीं झेल पाते। और अब ये दोनों इनके भोजपुरी इंडस्ट्री में सबसे बड़े दुश्मन हैं। वैसे आपको बता दें, ये गुस्सा खेसारी पे कम अक्षरा सिंह पर ज़्यादा था, क्योंकि अक्षरा सिंह ने अभी एक हाल ही में रिसेंट इंटरव्यू में पवन सिंह का नाम लिए जाने पर ही अपना मुंह बिचकाना शुरू कर दिया था। हाँ, ये बात और है कि यहाँ पर पवन सिंह ने भले ही खेसारी का नाम नहीं लिया हो तो क्या से, लेकिन उन्होंने जैसे बोला वो सभी समझ गए कि खेसारी लाल यादव को ही वो बोल रहे हैं। वैसे ये पहली दफ़ा नहीं है जब पवन सिंह ने अपनी भड़ास निकाली हो। पवन सिंह समय समय पर अपनी भड़ास निकालते हैं, लेकिन बहुत रेयर। वैसे लोग काफ़ी कुछ बोल जाते हैं, लेकिन पवन सिंह बहुत इंट्रोवर्ट हैं, वो बोलना पसंद नहीं करते इस तरह की बातें। लेकिन यहाँ पर पवन सिंह ने अपने आप को एक ब्रांड बताया और ये कहा कि पवन सिंह के बाद ही भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई है। कल पटना के स्टेज शो को पवन सिंह ने अपने गानों से नहीं, अपनी बातों से यादगार बना दिया। जहां पवन सिंह के फैंस उन्हें इसके लिए वाहवाही दे रहे हैं, तो वहीं खेसारी के फैंस बहुत जमकर ट्रोल कर रहे हैं पवन सिंह को। आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।